Hi waste water treatment industry के पोटेंशियल को देखते हुए जब से ये चैनल इस्टेब्लिश हुआ है, इस इंडस्ट्री पर हम लगातार बात कर रहे हैं। शायद ही ऐसा कोई चैनल होगा जिस पर इस इंडस्ट्री को इतने फ्रिक्वेंटली कवर किया गया हो। इस इंडस्ट्री से हमने अभी तक तीन कंपनीज को शॉर्टलिस्ट कर दिया है। First company Va Tech Wabag limited है, जिसको फर्स्ट टाइम हमने एटीन दिसंबर को कवर किया था एंड तब से इस कंपनी ने एटी टू परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं, यानी कि अप्रॉक्सीमेट इलेवन मंथ्स में। एंड एज अ डिस्क्लेमर, इस कंपनी में मेरी कुछ इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद आयन एक्सचेंज ने इलेवन मंथ्स में वन थर्टी परसेंट के रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। ईएमएस लिमिटेड, जिसको हमने ट्वेंटी फोर सितंबर को स्टडी किया था, टू मंथ से भी कम समय में कंपनी ने फिफ्टी सेवन परसेंट के रिटर्न्स बना दिए हैं। इस कंपनी में लिस्टिंग के बाद मैंने खुद भी इन्वेस्ट किया था। मेरी स्टडी के अकॉर्डिंग अभी किसी भी कंपनी में प्रॉफिट बुकिंग करने की जरूरत नहीं है। आप में से काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि अब तो तीनों कंपनीज अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे चुकी हैं एंड शायद ही कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी अब इस इंडस्ट्री में बची है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस टाइम एक company waste water treatment industry में ऐसी है जो अब और भी इंटरेस्टिंग हो गई है, क्योंकि कुछ डेवलपमेंट्स ही ऐसी हुई है एंड प्रेजेंटली इस कंपनी को ध्यान से स्टडी करने की जरूरत है सो that हम राइट एंड इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकें। क्यों ये कंपनी पहले से ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो गई है, कंपनी आयन एक्सचेंज के कंपैरिजन में कहाँ स्टैंड करती है, सेक्टर में क्यों टेलविंड्स हैं एंड क्या ये फर्दर भी कंटिन्यू रह सकती हैं, तो जानेंगे सब इसी वीडियो में। तो नमस्कार, capital and Gains में मैं सुशील देवल आपका स्वागत करता हूं। इस तरह के research and fact based content को आप तक लाने में काफी मेहनत भी लगती है, तो मेरी मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक जरूर करें एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, I request आप चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं, इसलिए इन्वेस्ट करने से पहले खुद का एनालिसिस जरूर करें एंड किसी सिंगल कंपनी में अपना सारा इन्वेस्टमेंट कभी ना करें। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने नोटिस किया ही होगा कि हम अपने वीडियोस में रीजंस को फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं कि कोई पार्टिकुलर कंपनी ग्रो क्यों करेगी। यही कारण है कि हमारे स्टडी किए हुए मोस्ट ऑफ the stocks उसी डायरेक्शंस में जाते हैं जैसा कि हमें स्टडी में देखने को मिलता है। इंडस्ट्री में टेलविंड्स क्यों है एंड ये टेलविंड्स फ्यूचर में क्यों कंटिन्यू रह सकती है, इसको फाइंड आउट करने के लिए हम इंडस्ट्री का क्विक हाईलाइट देख लेते हैं। इस इंडस्ट्री पर हमने कई बार डिटेल डिस्कशन किया हुआ है। जिन लोगों को डिटेल डिस्कशन चाहिए वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, तो मैं वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर सकता हूँ। इंडस्ट्री में टेलविंड के पीछे जो पहला एस्पेक्ट है वो है of course per capita water availability. Means per person के हिसाब से इंडिया में वाटर अवेलेबिलिटी क्या है एंड वो है one thousand five hundred forty five cubic metre. International norms के अकॉर्डिंग अगर किसी रीजन में per capita water availability one thousand seven hundred cubic metre से कम होती है तो उसे वाटर स्ट्रेस्ड रीजन कहा जाता है and India already water stressed category में आता है। पास्ट में कंडक्ट हुए कुछ सर्वेज के अकॉर्डिंग बाय 2025 इंडिया में per capita water availability 1401 cubic metre रह सकती है एंड बाय 2050 इंडिया में per capita water availability 1191 cubic metre रह सकती है, जो कि इंडिया को वाटर स्ट्रेस्ड कंट्री से एक वाटर स्कैर्स कंट्री की लिस्ट में शामिल कर सकता है। सेकंड एस्पेक्ट को अगर हम स्टडी करें तो नीति आयोग के डाटा के अकॉर्डिंग आज भी इंडिया में 50% पॉपुलेशन ऐसी है जिनके पास सेफ ड्रिंकिंग वाटर का एक्सेस नहीं है एंड हर साल लगभग दो लाख लोगों की डेथ होती है due to drinking contaminated water. Third reason यह है कि इंडियन सिटीज जितना भी सीवेज जनरेट करती हैं उसमें से सिर्फ 28% सीवेज ही ट्रीट हो पाता है 72% ऑफ अनट्रीटेड सीवेज आज भी वाटर बॉडीज में मिक्स होकर उनको पॉल्यूट कर रहा है। मींस एक तो वाटर की अवेलेबिलिटी कम है, ऊपर से जो है भी वो भी पॉल्यूट हो रहा है ड्यू टू अनट्रीटेड सीवेज। इन सारे रीजंस के चलते इस इंडस्ट्री में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी ऑलरेडी इमर्ज हो चुकी है, specially in the field of waste water treatment, sewage treatment, sea water desalination and rain water harvesting. Water का क्राइसिस टाइम के साथ और भी इंटेंस होता जाएगा, इसलिए इस इंडस्ट्री में डिमांड हमेशा ही बनी रहेगी एंड ना ही ये इंडस्ट्री सिक्लिकल होने वाली है, क्योंकि जो वाटर स्कैर्सिटी को ओवरकम करने के मेजर्स हैं उन्हें थ्रू आउट ईयर अडॉप्ट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि सी वाटर डिसैलिनेशन को सिर्फ टू मंथ्स के लिए अडॉप्ट करके साल भर की रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जा सकता है, या सिर्फ थ्री मंथ्स ही सीवेज को ट्रीट करके साल भर का काम चल सकता है। इसलिए इन सारे स्टेप्स को थ्रू आउट द ईयर अडॉप्ट करना पड़ता है। इस इंडस्ट्री में ऑपरेट करने वाली कंपनीज पैसा कहाँ से बनाएंगी? एक तो पहले वो प्लांट्स को सेटअप करने में पैसा बनाती हैं, उसके बाद वो उन्हें ऑपरेट करने में एंड थर्ड उनकी मेंटेनेंस करने में। इसके साथ गवर्नमेंट के द्वारा लिए हुए कुछ इनिशिएटिव्स जैसे कि Jal Jeevan mission, Namami Gange, national water supply scheme, rural drinking water programme, ये सब भी इस इंडस्ट्री में एक बड़ी अपॉर्चुनिटी पैदा कर रहे हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि वारन बफेट जी कहते हैं कि किसी भी कंपनी को बाय करने का बेस्ट टाइम तभी होता है जब वो टेम्पररी ट्रबल्स में होती है, लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस कंपनी को तब कंसीडर करते हैं जब वो अपने बेस्ट ऑपरेशंस कर रही होती है। हमारे आज का फ्रेमवर्क भी इसी कोटेशन को फॉलो करता है। फ्रेंड्स, कंपनी का नाम Va Tech Wabag लिमिटेड है। कंपनी को जब हमने 24 सितंबर को स्टडी किया था तो हमने कुछ पॉइंट्स को आपके सामने रखा था जो कि कंपनी इंप्लीमेंट कर रही है, सो that company की वैल्यू बढ़े, कंपनी की प्रोडक्टिविटी बढ़े एंड कंपनी और भी एफिशिएंट हो। प्रेजेंटली उन पॉइंट्स का क्या स्टेटस है एंड उनका क्या पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिल रहा है, तो इस वीडियो में हम वो स्टडी करेंगे, जिससे हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प मिले कि क्या कंपनी को अभी हमें कंसीडर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। सबसे पहला स्टेप कंपनी ने जो अपनी ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को इंप्रूव करने के लिए लिया है वो है यूरोपियन मार्केट से अपने एक्सपोजर को कम करना एंड इसी के लिए कंपनी ने अपनी दो यूरोपियन एंटिटीज से डाइवेस्टमेंट किया है। यूरोपियन मार्केट से कंपनी को रेवेन्यू तो अच्छी आ रही थी, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन अच्छे नहीं आ रहे थे। यही कारण है कि जब आप कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो सितंबर 22 तक आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कुछ खास देखने को नहीं मिलेंगे, सिर्फ 7, 8 एंड 9% के अराउंड है। लेकिन इसी टाइम पर अगर हम इंडस्ट्री की most efficient company Ion Exchange के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन से कंपेयर करें तो यहाँ हमें जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो काफी अच्छे देखने को मिले थे, यानी कि 10%, 11%, बीच में 19% के अराउंड भी गए थे। लेकिन वही अगर हम Va Tech Wabag लिमिटेड के लास्ट चार क्वार्टर्स के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखें तो ये 10% से ऊपर है एंड ये वही टाइम है जब से कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को इंप्रूव करने पर काम करना स्टार्ट किया है एंड इसी दौरान कंपनी ने अपने यूरोपियन एंटिटी से डाइवेस्टमेंट भी किया है। इसी दौरान अगर आप आयन एक्सचेंज के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो आपको 12%, 16%, 10% एंड 11% के अराउंड देखने को मिलेंगे लास्ट के चार क्वार्टर के। एंड Va Tech Wabag लिमिटेड के हैं 14%, 12%, 10% एंड 13%, जो कि बिल्कुल इन लाइन है। लेकिन Va Tech Wabag लिमिटेड के केस में हमें रेवेन्यू में डिग्रोथ देखने को मिल रही है। यहाँ आप देख सकते हैं कि सितंबर 23 में रेवेन्यू आया 665 करोड़ की एंड सिमिलर क्वार्टर में एक साल पहले थी 750 करोड़ की।
इवन की जो जून 23 वाला क्वार्टर था उसमें रेवेन्यू आई थी 553 करोड़ की एंड सिमिलर क्वार्टर में एक साल पहले रेवेन्यू थी 632 करोड़ की। एंड इसका सबसे बड़ा रीजन भी यही है कि यूरोपियन मार्केट में कंपनी अपने एक्सपोजर को कम कर रही है। कंपनी अपनी रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए क्या स्टेप्स ले रही है या कौन सी ऐसी डेवलपमेंट्स हो रही है जिससे कंपनी की रेवेन्यू फ्यूचर में बढ़ सकती है, ये हम वीडियो में आगे स्टडी कर लेंगे। लेकिन ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए कंपनी जो स्टेप्स ले रही है उसका फायदा ये हुआ है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस में क्वार्टरली रिजल्ट्स में 11% की डी ग्रोथ होने के बावजूद भी जो नेट प्रॉफिट्स हैं वो आप देख सकते हैं कि सितंबर 22 में थे 46 करोड़ के एंड वो बढ़कर इस क्वार्टर में हो गए हैं 60 करोड़ के, जबकि रेवेन्यू में डी ग्रोथ हुई थी लेकिन नेट प्रॉफिट्स में 25% की ग्रोथ हुई है। एंड ये net profits highest ever net profits हैं किसी भी क्वार्टर में। रेवेन्यू को हेल्दी रखने के लिए कंपनी एसेट लाइट मॉडल पर काम कर रही है एंड नेट पॉजिटिव कैश के पाथ पर है। दूसरा पैरामीटर जो हम स्टडी करेंगे वो है डेट। आयन एक्सचेंज के केस में देखें तो बोरिंग आपको हमेशा ही कंट्रोल में देखने को मिलेगी एंड कभी भी कंपनी की जो बोरोइंग है वो एनुअली 165 करोड़ से ऊपर नहीं गई थी। एंड यही कारण है कि कंपनी का जो डेट के ऊपर इंटरेस्ट पेमेंट है वो किसी भी फाइनेंशियल ईयर में 22 करोड़ से ऊपर गया ही नहीं। लेकिन अगर हम Va Tech Wabag के केस में देखें तो बोरिंग्स जो है वो काफ़ी एलिवेट हो चुकी थी। फाइनेंशियल ईयर 19 में कंपनी की जो बोरिंग थी वो 613 करोड़ हो चुकी थी। एंड अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में देखें तो इंटरेस्ट जो है मार्च 20 एक ऐसा क्वार्टर था जब कंपनी ने 109 करोड़ सिर्फ इंटरेस्ट पे किया था अपने डेट के ऊपर। फाइनेंशियल ईयर 20 के बाद जो नेक्स्ट तीन फाइनेंशियल ईयर गए हैं उसमें हमें जो डेट का ट्रेंड है वो लगातार डिक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 21 में कंपनी के ऊपर 90 करोड़ डेट था, फिर उसको कम करके 88 करोड़ किया है, देन उसको कम करके 66 करोड़ किया है। फाइनेंशियल 20 के बाद कंपनी का डेट के ऊपर जो इंटरेस्ट है वो फाइनेंशियल ईयर 20 के बाद लगातार कम होता हुआ दिखाई दिया है, जो कि फाइनेंशियल ईयर 21 में 90 करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट किया था, उसके बाद नेक्स्ट फाइनेंशियल में 88 करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट किया था एंड फाइनेंशियल 23 में 66 करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट किया है। ये जो डेट का डाउन ट्रेंड है ये काफी अच्छा साइन है। डेट बढ़ने के जो सबसे बड़े रीजन है जो मुझे समझ आते हैं वो है ग्लोबल एक्सपेंशन। कंपनी ऐसी ज्योग्राफीज में एक्सपेंड कर रही थी जहां पर कंपनी को अच्छे मार्जिन नहीं मिल रहे थे, बेशक कंपनी को अच्छी रेवेन्यू आ रही थी एंड उसी का कारण है कि कंपनी के नेट प्रॉफिट्स के ऊपर अच्छा इंपैक्ट देखने को नहीं मिल रहा था। कंपनी ने दो चैलेंजेस को तो ओवरकम कर लिया है, या हम बोल सकते हैं कि ओवरकम करती हुई दिख रही है। उसमें फर्स्ट है प्रॉफिट मार्जिन्स एंड सेकंड है डेट। थर्ड प्रॉब्लम जिसे Va Tech Wabag लिमिटेड को ओवरकम करना है वो है रेवेन्यूज को बढ़ाना, क्योंकि इससे पहले हमें जो रेवेन्यू का ट्रेंड है वो ठीक देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये रेवेन्यू कैसे बढ़ सकते हैं उसके लिए हम कुछ डाटा देख लेते हैं। मैनेजमेंट ने बताया है कि फाइनेंशियल ईयर 24 के फर्स्ट हाफ में कुछ बड़े ऑर्डर्स कमेंस हुए हैं जिनकी बिल पेमेंट्स होने के साथ कंपनी की रेवेन्यू में ग्रोथ हो सकती है। बेटर अर्निंग विजिबिलिटी के लिए हम कंपनी की ऑर्डर बुक पे चले जाते हैं। कंपनी की जो टोटल ऑर्डर बुक है वो 121 बिलियन रुपीस की है, यानी कि 12,100 करोड़ की, जो कि कंपनी के मार्केट कैप के कंपैरिजन में 3.5 टाइम्स ज्यादा है। एंड वही अगर हम फाइनेंशियल ईयर 23 की रेवेन्यू से कंपेयर करें तो ये 4.2 टाइम्स है। कंप्लीट ऑर्डर बुक को देखें तो यहाँ हमें देखने को मिलेगा जो इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन है यहाँ से कंपनी के पास 630 करोड़ के ऑर्डर हैं एंड ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस से 464 करोड़ के ऑर्डर हैं। एंड इसी के साथ कंपनी की जो टोटल ऑर्डर बुक हो रही है वो हो रही है 12,100 करोड़ के अप्रॉक्स। फ्रेंड्स, ईपीसी सेगमेंट से जो कंपनी की ऑर्डर बुक है ये 63% है एंड ये एक ऐसा सेगमेंट है यहाँ से company highest operating profit margin बनाती है एंड ये कंपनी के लिए काफी अच्छा साइन है। कंपनी की ऑर्डर बुक को अगर हम आयन एक्सचेंज की ऑर्डर बुक से कंपेयर करें तो आयन एक्सचेंज की जो ऑर्डर बुक है वो है 3420 करोड़। एंड इसी के साथ मैनेजमेंट ने बताया है कि आयन एक्सचेंज के पास जो बिड अभी पाइपलाइन में वो 8745 करोड़ की है, लेकिन इसमें से कितने ऑर्डर कंपनी के पास आएंगे इसके बारे में कुछ कहा भी नहीं जा सकता, इसलिए जो बिड पाइपलाइन में है तो इसको हम इग्नोर करते हैं। दोनों की ऑर्डर बुक को कंपेयर करें तो Va Tech Wabag लिमिटेड की थी 12,100 करोड़ एंड आयन एक्सचेंज के कंपैरिजन में वो 3.5 टाइम्स ज्यादा है, जबकि Va Tech Wabag लिमिटेड की जो मार्केट कैप है वो 3500 करोड़ की है एंड आयन एक्सचेंज की जो मार्केट कैप है वो 8300 करोड़ की है। मींस आयन एक्सचेंज की जो मार्केट कैप है वो Va Tech Wabag लिमिटेड से दो गुना से भी ज्यादा है। लेकिन जब मैं ये सब कह रहा हूँ इट डजंट मीन कि आप आयन एक्सचेंज को कल ही बेचकर Va Tech Wabag लिमिटेड में इन्वेस्ट कर दें, क्योंकि डाटा सिर्फ स्टडी पर्पस के लिए है। And Ion Exchange highly efficient company है जो अपने रेवेन्यू एंड नेट प्रॉफिट्स को काफी स्टडी पेस पर बढ़ा रही है, इसलिए जो आयन एक्सचेंज में इन्वेस्टेड है मुझे नहीं लगता है उनको निकलने की जरूरत है। फ्रेंड्स, अब आता है वैल्यूएशन। आयन एक्सचेंज के केस में देखें तो कंपनी को जो पीई मिल रहा है वो मिल रहा है 41.8 का एंड ये पीई मिले भी क्यों नहीं, क्योंकि कंपनी ने अपनी जो सेल्स को है वो काफी कंसिस्टेंटली बढ़ाया है लास्ट के 10 सालों में। उसके बाद कंपनी ने अपने प्रॉफिट्स को भी काफी कंसिस्टेंटली बढ़ाया है एंड यही कारण है कि कंपनी ने अपने इन्वेस्टर्स को लास्ट के 10 सालों में 51% के सीएजीआर से रिटर्न बनाकर दिए हैं, लास्ट के 5 सालों में 73% के सीएजीआर से एंड लास्ट के 3 सालों में 93% के सीएजीआर से रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। लेकिन वही अगर हम Va Tech Wabag लिमिटेड के केस में देखें तो वैल्यूएशन कहीं पर हमें 100 से ऊपर देखने को मिलेगी, कहीं पर जो पीई है हमें 74 का देखने को मिलेगा। लेकिन लास्ट टाइम जब हमने स्टडी किया तो, तो हमने बताया था कि जो प्राइस टू अर्निंग है वो 11 या 12 के अराउंड है। लेकिन काफी सारे व्यूअर्स ने ये बोला था कि जो प्राइस टू अर्निंग हमने दिखाया है वो गलत है, क्योंकि उनको किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पर जो प्राइस टू अर्निंग है वो 70 से ऊपर देखने को मिल रहा था एंड उसमें हमारी भी गलती है क्योंकि हमने उसके पीछे के पूरे प्रोसेस को आपके सामने नहीं रखा था, जो कि आज हम रखने वाले हैं। फ्रेंड्स, किसी भी कंपनी के प्राइस टू अर्निंग को निकालने के लिए उसके स्टॉक प्राइस को लास्ट फोर क्वार्टर के ईपीएस को प्लस करके डिवाइड करना पड़ता है। तो Va Tech Wabag लिमिटेड के केस में अगर आप देखें तो स्टॉक प्राइस है 578, इसको आप नोट करके रख सकते हैं। इसके बाद अभी हम क्वार्टरली रिजल्ट्स पर चले जाते हैं, लास्ट के चार क्वार्टर के ईपीएस को देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ये मार्च 23 वाला क्वार्टर है। यहाँ आप देखेंगे कि कंपनी ने 232 करोड़ का अदर इनकम से लॉसेस पोस्ट किए थे एंड ये एक्सेप्शनल लॉसेस थे एंड ये एक ऐसा टाइम चल रहा था जब कंपनी काफी सारा रिस्ट्रक्चरिंग कर रही थी। इस तरह के जो लॉसेस है वो हमेशा नहीं देखने को मिलते हैं। यहाँ आप एक लंबा रिकॉर्ड देख सकते हैं। इस क्वार्टर में जो रेवेन्यू थी कंपनी की वो हाईएस्ट एवर के करीब थी, दैट इज 927 करोड़। कंपनी अगर ये एक्सेप्शनल लॉसेस पोस्ट नहीं करती तो कंपनी के जो नेट प्रॉफिट्स हैं वो अप्रॉक्सीमेट 85 करोड़ होते, जो भी किसी भी क्वार्टर में हाईएस्ट एवर थे। एंड कंपनी को यहाँ पर जो ईपीएस मिलता वो मिनिमम 13.5 का जरूर मिलता। लेकिन अभी के केस में जब हम कैलकुलेट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि 9 एंड 8 17 टोटल बन रहा है 17.
सेवन टू के अराउंड। इसको अगर हम इन तीनों को प्लस करें तो ये तीन क्वार्टर का ईपीएस तो खत्म ही हो जाता है, क्योंकि 17.72 लास्ट दो क्वार्टर्स का हो रहा है एंड सिर्फ एक क्वार्टर में ही कंपनी ने 17.86 का नेगेटिव ईपीएस जनरेट किया है, तो तीन ईपीएस तो खत्म ही हो गए, बचता है सिर्फ एक ईपीएस 7.58। कंपनी का स्टॉक प्राइस है 578। इसको अगर हम डिवाइड करेंगे जो कि इकलौता ईपीएस बचता है 7.58, तो हमें जो अभी ईपीएस चल रहा है वो देखने को मिल जाएगा 7.58, जिससे बाकी लोग ईपीएस निकाल रहे हैं उसके हिसाब से बनता है 76.25। लेकिन ये एक्चुअल ईपीएस नहीं है अगर हम कंपनी की वैल्यू को देखना चाहें। एक्चुअल में मैं प्राइस टू अर्निंग निकालने के लिए जो माइनस सेवनटीन पॉइंट एट सिक्स का ईपीएस है यहाँ पर पॉजिटिव 13.5 के ईपीएस को लेना पड़ेगा, क्योंकि जो लॉसेस थे वो रिस्ट्रक्चरिंग के कारण थे एंड एक्सेप्शनल थे। उस केस में हमारा जो ईपीएस बनता है एक बार उसे हम कैलकुलेट करके देख लेते हैं, 7.58 जो कि इस क्वार्टर का था, उसके बाद यहाँ हम 13.5 लेंगे, प्लस कर देते हैं 13.5, उसके बाद नेक्स्ट है 8.04, ये आ गया 8.04 एंड उसके बाद हम लास्ट वाला ले लेते हैं 9.68, ये आ गया 9.68। सबको जोड़ेंगे तो ईपीएस निकल कर आता है 38.8। आप 38.8 को याद रख लीजिए। अभी मैं इसको स्टॉक प्राइस से डिवाइड करूंगा। स्टॉक प्राइस आ गया 578 एंड ईपीएस आ गया 38.8। तो उस हिसाब से जो ईपीएस निकल कर अभी आता है वो आता है 14.89, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट्स हैं ये काफ़ी कंजर्वेटिव लिए थे एंड ईपीएस भी मैंने 13.5 ही लिया था, जबकि ईपीएस 14 या 14.5 भी हो सकता था। तो एक्चुअल में जो प्राइस टू अर्निंग निकल कर आता है वो 12 के अराउंड ही है। फ्रेंड्स, जिस तरह से कंपनी अपनी ऑपरेटिंग एफिशिएंसी को बढ़ा रही है, जिस तरह से कंपनी की ऑर्डर बुक है, तो मेरा मानना है कि जो प्रेजेंट प्राइस टू अर्निंग है ये काफ़ी अंडर वैल्यूड है एंड फ्यूचर में काफ़ी चांसेस हैं कि कंपनी का प्राइस टू अर्निंग में एक्सपेंशन हो। अगर ऐसा होता तो उस हिसाब से कंपनी का स्टॉक प्राइस क्या होना चाहिए, तो इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि पहले ईपीएस ले लेंगे। तो मैं क्या कर रहा हूं कि जो ईपीएस है इसमें ज़्यादा ग्रोथ को कंसीडर नहीं कर रहा हूं। जो अभी ईपीएस निकाला है 38.8, इसको मल्टीप्लाई करूंगा 30 के पीई से, क्योंकि आयन एक्सचेंज को जो पीई मिल रहा है वो मिल रहा है 40.8 का, तो हम मान लेते हैं कि Va Tech को 30 का पीई मिल जाता है। तो उस हिसाब से कंपनी का जो स्टॉक प्राइस निकल कर आता है ये हो गया हमारा EPS 38.8 and price to earning हम मान लेते हैं कि कंपनी को अगर 30 का भी मिल जाता है, उस हिसाब से स्टॉक प्राइस निकल कर आता है 1164 एंड प्रेजेंट जो स्टॉक प्राइस है वो है 578। लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं है, हम सिर्फ स्टडी के बेसिस पर बात कर रहे हैं। दूसरा सिनेरियो ये भी हो सकता है कि जितनी बड़ी कंपनी की ऑर्डर बुक है, अगर कंपनी की रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलने लगती है एंड जब सब कुछ बेटर होगा तो कंपनी को एक अच्छा पीई भी मिल सकता है। तो कंपनी का स्टॉक प्राइस जो अभी हमने निकाला है 1164, इससे भी कहीं ऊपर जा सकता है। अगेन ये सिर्फ हमारी स्टडी है, ऐसा बिल्कुल कोई गारंटी नहीं है कि स्टॉक प्राइस ऊपर जाएगा ही जाएगा। फ्रेंड्स, जिस इंडस्ट्री से ये कंपनी बिलोंग करती है उसमें टाइम के हिसाब से डिमांड लगातार बढ़ती ही जाएगी, तो इसलिए इस तरह की कंपनीज को हम लॉन्ग टर्म के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं अच्छे से स्टडी करके। फ्रेंड्स, वीडियो में अगर आपको कुछ भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो मेरी मोटिवेशन के वीडियो को लाइक जरूर कर दें, इससे हमें और हार्डवर्क करने के लिए मोटिवेशन मिलती है। जिन व्यूअर्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, I request वो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care.